नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूं जुलाई 2024 के मासिक राशिफल को लेकर। आज के इस राशिफल के कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं कि जुलाई 2024 में आपका स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है, आपकी शिक्षा, आपका दाम्पत्य जीवन, आपका प्रेम संबंध, साथ ही साथ क्या परिवर्तन आपके वर्क प्लेस पर, आपके करियर में, आपकी इनकम में या आपके आर्थिक दृष्टिकोण से आने वाले हैं, इस विषय पर चर्चा आज के इस राशिफल के कार्यक्रम में होने जा रही है। आज का जो राशिफल का कार्यक्रम है, इस राशिफल के कार्यक्रम को आप अपनी चंद्र राशि के आधार पर देखिए, अर्थात आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में स्थित है वही आपकी चंद्र राशि है एवं उसी राशि के आधार पर आप इस राशिफल के कार्यक्रम को देख सकते हैं। और यदि आप अपनी चंद्र राशि के विषय में नहीं जानते हैं, फिर आप अपनी नाम राशि के आधार पर भी इस राशिफल को देख सकते हैं। अब हम चर्चा कर लेते हैं कि जुलाई 2024 में किन ग्रहों का गोचर परिवर्तित होने जा रहा है। तो हर मंथ की तरह सूर्य इस मंथ में 16 जुलाई 2024 के दिन मिथुन राशि को छोड़ करके कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल 12 जुलाई 2024 के दिन वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। बुध 19 जुलाई 2024 के दिन कर्क राशि को छोड़कर के सिंह राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। साथ ही साथ शुक्र मिथुन राशि को छोड़कर के 7 जुलाई 2024 के दिन कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। साथ ही साथ 30 जून 2024 से लेकर के 15 नवंबर 2024 तक शनिदेव वक्री रहेंगे और इनका जो वक्र काल होगा ये टोटल 139 डेज का होने वाला है। तो इन्हीं ग्रहों के गोचर के आधार पर हमारा इस मंथ का राशिफल होने जा रहा है। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। आइए अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं राशियों के क्रम में 12वीं राशि अर्थात अंतिम राशि यानी कि मीन राशि के जातकों के लिए जुलाई 2024 का ये मंथ क्या लेकर के आ रहा है। मीन राशि के जातकों के लिए यदि हम देखें तो राशि पर राहु का गोचर हो रहा है। राशिपति गुरु तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं। राशिपति गुरु का तृतीय भाव में गोचर करना आपके पराक्रम में वृद्धि करेगा। जितना आप पराक्रम करेंगे उतना ही आपको आपके भाग्य का साथ मिलने वाला है। तो ओवरऑल ये चीज अच्छी है। स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से आंखों में दर्द, आंखों में जलन की शिकायत हो सकती है। अपनी आईज का ध्यान रखिए। मुखजन्य रोग, मुख से संबंधित परेशानी, मुंह में छाले इत्यादि का हो जाना आपके साथ में इस मंथ में हो सकता है। हार्ट की परेशानी यदि आपको है तो 16 जुलाई तक आपको अपनी हार्ट हेल्थ का, ब्लड प्रेशर इत्यादि का ध्यान रखने की जरूरत है। बाकी बहुत ज़्यादा कुछ, कुछ भी मुझे स्वास्थ्य को लेकर के चिंता आपके लिए नहीं दिखाई पड़ती, परंतु हाँ आपके माता के स्वास्थ्य में परेशानियां इस मंथ में दिखाई दे रही हैं, तो आपको अपनी मदर्स हेल्थ का और 16 जुलाई के बाद में अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखने की आवश्यकता है।
शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मीन राशि के जातकों के लिए नाइनटीन्थ जुलाई तक बुध की उपस्थिति पंचम भाव में है, तो यदि आप बैंकिंग, फाइनेंस, इंश्योरेंस, सीए इत्यादि की फील्ड के विद्यार्थी थे तो ये मंथ आपके लिए काफी अच्छा है। शिक्षा के दृष्टिकोण से मीन राशि के जातकों के लिए मंथ काफी अच्छा होने वाला है। मंगल राशि परिवर्तन करेंगे और राशि परिवर्तन करके तृतीय भाव में जब वो आ जाएंगे तो उनकी दृष्टि षष्ठ पर, नवम पर और दशम पर होगी, जिस वजह से आपके पराक्रम में, आपके पुरुषार्थ में वृद्धि होगी, आपको आपके भाग्य का साथ भी मिलेगा, आपके करियर में भी आपको ग्रोथ देखने में मिलेगी। कंपटीशन को फाइट करके भी यदि आप आगे जाना चाह रहे थे तो डिपार्टमेंटल एग्जाम के थ्रू आपको सफलता मिल सकती है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की यदि आप तैयारी कर रहे थे तो आपके लिए मंथ अच्छा होने वाला है। परंतु किसी भी तरह का ऋण आपको इस मंथ में देना नहीं है। ऋण आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, परंतु ऋण दीजिएगा नहीं, नहीं तो वो दिया हुआ पैसा आपका इस मंथ में डूब जाएगा। प्रेम संबंध के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो भी लव लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये मंथ आपके लिए अच्छा है। सेवेंथ ऑफ जुलाई के बाद में और अच्छी स्थिति उत्पन्न हो जाएगी जब शुक्र और बुध की युति जन्म कुंडली के पंचम भाव में बनने लगेगी। बट हाँ, सिक्सटीन्थ जुलाई के बाद में सूर्य भी पंचम भाव में आएंगे, जिसके चलते थोड़ा सा अहंकार या कुछ हद तक मतभेद हो सकता है। वैसे शुक्र और बुध की युति पंचम पर रहेगी तो ओवरऑल लव लाइफ आपके लिए इस मंथ में अच्छी होते हुए ही दिखाई दे रही है। मांगलिक कृत्य होता हुआ भी आपके परिवार में इस मंथ में मुझे दिखाई देता है। दाम्पत्य जीवन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो नाइनटीन्थ जुलाई तक मैरिड लाइफ ठीक है। नाइनटीन्थ जुलाई के बाद में मैरिड लाइफ में कुछ हद तक परेशानियां आ सकती हैं, जीवन साथी के स्वास्थ्य में परेशानियां आ सकती हैं, परंतु नाइनटीन्थ जुलाई तक ओवरऑल आपकी मैरिड लाइफ अच्छी है। मैरिड लाइफ में कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि गुरु की दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ ही रही है। व्यापार के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो व्यापार में लाभ है, धनागमन के योग दिखते हैं। धन का संचयन जरूर ना हो पाए परंतु धनागमन आपके लिए व्यापार के पॉइंट ऑफ व्यू से होता हुआ दिखाई दे रहा है। व्यापार की वृद्धि, सेल्स की वृद्धि इस मंथ में मीन राशि के जातकों के लिए होती हुई दिखती है। पार्टनरशिप में यदि आपका व्यापार था तो पार्टनरशिप में जरूर थोड़ी सा मतभेद हो सकते हैं, बट गुरु की दृष्टि सप्तम पर है तो उसको लेकर के भी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। करियर में ग्रोथ है, भाग्य का साथ है, मैंने आपको बताया। धार्मिक यात्रा पर यदि आप जाना चाहते हैं तो ट्वेल्थ ऑफ जुलाई के बाद में जा सकते हैं। ट्वेल्थ ऑफ जुलाई के बाद में धार्मिक यात्राओं को करने के लिए आपके लिए मंथ काफी अच्छा होने वाला है। विदेश से जुड़ करके यदि आप काम कर रहे थे तो विदेश से भी धन का आगमन या विदेश से भी धन लाभ होने के योग मीन राशि के जातकों के लिए इस मंथ में बनते हैं। बहुत दिन से मकान लेना चाह रहे थे, मकान यदि आप नहीं ले पा रहे थे, भूमि, भवन या वाहन को लेकर के किसी तरह का आपका काम रुका हुआ था तो वो इस मंथ में आगे बढ़ता हुआ, फुलफिल होता हुआ दिखाई दे रहा है। लग्जरियस मकान के योग आपके लिए इस मंथ में बन रहे हैं। मंगल द्वितीय भाव में है, ट्वेल्थ ऑफ जुलाई तक रहेंगे। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, वाणी की कड़वाहट की वजह से लोग आपके शत्रु बन सकते हैं। कुटुंबी जनों के बीच में आपकी वाणी की कड़वाहट के चलते विवाद होना संभव है। कुटुंबी जनों के साथ में कुछ हद तक परेशानियां आपको इस मंथ में देखने में अवश्य ही मिल जाएंगी। स्वास्थ्य में मैंने जिन बातों का ध्यान रखने के लिए कहा उन बातों का यदि आप ध्यान रख लेते हैं तो ओवरऑल ये मंथ आपके लिए अच्छा रहेगा। बाकी बहुत ज़्यादा यदि धन संचित नहीं होता है तो धन के संचयन की वजह से परेशान होने की ज़रूरत आपको नहीं है।
शनि वक्री होंगे, जिसके चलते व्याधिक की स्थिति आपको देखने में मिलेगी, परंतु धन का आगमन भी आपके साथ में है। यदि आप कुछ धन को परोपकार में लगाते हैं, मंदिर इत्यादि में दान करने में लगाते हैं, ब्राह्मणों को दान करते हैं, आवश्यक जिनको आवश्यकता है उनकी यदि आप अपने धन के माध्यम से मदद करते हैं तो ये मंथ आपके लिए अच्छा होगा। किसी भी तरह की नई आरडी की शुरुआत यदि आप करना चाहते हैं तो इस मंथ में आप कर सकते हैं। शेयर मार्केट में यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसके लिए भी मंथ आपके लिए फेवरेबल है। शेयर मार्केट से भी प्रॉफिट होने की पॉसिबिलिटीज मीन राशि के जातकों के लिए इस मंथ में दिखाई दे रही हैं। उपाय के तौर पर आपको हनुमान जी की आराधना करना है, हनुमान चालीसा का पाठ करना है नित्य, और बजरंग बाण का भी एक पाठ आपको नित्य करना चाहिए। साथ ही साथ शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर के हनुमान जी के दर्शन करना भी आपके लिए अच्छा होगा और सूर्य भगवान को जल चढ़ाइए, सूर्य की आराधना करना भी आपके लिए इस मंथ में काफी ज्यादा मैं बेनिफिशियल देखता हूँ। गुरुवार के दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करना भी आपके लिए इस मंथ में अच्छा उपाय मुझे दिखाई देता है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मीन राशि के जातकों के लिए जुलाई 2024 का राशिफल। आशा करता हूं कि मीन राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप सभी दर्शक बने। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।